Hello friends, BSc की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट वेलकम है। My name is ashish giri और आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे बीएससी सेकेंड ईयर बॉटनी का थर्ड सेमेस्टर है plant physiology and Biochemistry. इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं जो कि आपके एग्जामिनेशन पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से playlist मिल जाएगा BSc second year plant physiology के नाम से। तो plant physiology के अंदर हमने Photosynthesis के टॉपिक्स को कवर किया था। इससे पहले हम दो वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं Photosynthesis के ऊपर। आज हम डिस्कस करेंगे Photosynthesis का थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट के अंदर आज हम कवर करेंगे Photosynthesis का सेकंड फेज डार्क रिएक्शन के बारे में। इससे पहले हम लाइट रिएक्शन डिस्कस कर चुके हैं, जिसके अंदर हमने फोटोफॉस्फोरिलेशन के अंदर साइक्लिक और नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन को भी डिस्कस किया। तो आज का हमारा टॉपिक है डार्क रिएक्शन। इसे हम Calvin Cycle या C3 cycle के नाम से भी जानते हैं। तो उसको हम डिटेल में स्टडी करेंगे और साथ में नोट्स भी बनाएंगे। और बाकी ऑलरेडी नोट्स मैं आपको एप्लीकेशन पर प्रोवाइड कर चुका हूं, Bio Book Tag एप्लीकेशन पर ऑलरेडी ये सभी नोट्स Photosynthesis के अवेलेबल हैं, आप वहां से जाकर उसको डाउनलोड कर सकते हैं। आप हमारा Telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर मैं आपको बीएससी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, हेडिंग डाल लीजिए Photosynthesis पार्ट थ्री। पार्ट थ्री के अंदर हम डिस्कस करेंगे Photosynthesis का सेकंड फेज बायोसिंथेटिक फेज। इसे हम डार्क रिएक्शन के नाम से भी जानते हैं और एग्जाम पेपर में Calvin Cycle के नाम से लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाता है, साढ़े तीन नंबर, साढ़े सात नंबर या पाँच नंबर या दस नंबर, ये डिपेंड करता है कि आपका एग्जाम पैटर्न कैसा है। तो इसका भी आप लोगों को ध्यान रखना है। इस वीडियो के अंदर हम डार्क रिएक्शन का कंप्लीट नोट्स बनाएंगे और साथ में अच्छे से समझेंगे कि डार्क रिएक्शन के अंदर क्या होता है। आई होप आपने इससे पहले Photosynthesis की दो वीडियोस को देख लिया होगा, जिसके अंदर हमने लाइट रिएक्शन को, साइक्लिक नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन को डिस्कस किया, Photosynthesis के बेसिक्स पॉइंट्स को भी हमने डिस्कस किया। तो वहाँ पर आई थिंक आपने अच्छे से समझ लिया होगा। ये Photosynthesis का पार्ट थ्री है जिसमें हम डार्क रिएक्शन को डिस्कस करने वाले हैं। इसे हम लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन भी बोलते हैं, क्योंकि ये जो रिएक्शन है या Photosynthesis का जो सेकंड स्टेप है डार्क रिएक्शन, इसे होने के लिए लाइट की ज़रूरत नहीं होती, यानी इसमें लाइट की नीड नहीं है। जबकि हमने फर्स्ट स्टेप लाइट रिएक्शन में देखा था कि ये लाइट डिपेंडेंट प्रोसेस था, क्योंकि इसमें लाइट की ज़रूरत थी, क्योंकि इस एसिमिलेटरी पावर के बनने के लिए हमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, जिसका सोर्स होता है सनलाइट। ठीक, अगर इनडायरेक्टली देखा जाए, एक, अगर ध्यान से आप, आप लोग थोड़ा सा तर्क लगाओ, लॉजिक लगाओ, तो ये जो डार्क रिएक्शन है ये इनडायरेक्टली डिपेंड करती है लाइट रिएक्शन पर ही। आई I mean mean, ये भी एक तरीके से लाइट पर ही डिपेंड करता है, क्योंकि अगर आपका एसिमिलेटरी पावर एटीपी या फिर एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट जो है या रिड्यूस कोएंजाइम N A D F, N A D P H H plus जो होता है, अगर वो ना बने तो डार्क रिएक्शन भी नहीं हो पाएगा। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ ये एक तरीके से लाइट पर ही डिपेंड रहता है।
तो इनडायरेक्टली डार्क रिएक्शन भी लाइट पर ही डिपेंड करती है। अब ये जो डार्क रिएक्शन है, इसका मतलब ये मत समझ लेना कि ये डार्क में अंधेरे में होता है। इसका मतलब ये होता है कि ये लाइट पर डिपेंडेंट नहीं होती है और इनडायरेक्टली लाइट पर ही डिपेंडेंट होती है। तो इस चीज़ को आप लोग अच्छे से समझ जाइए। देखिए, Photosynthesis को एक बार फिर से मैं समराइज़ करना चाहूँगा, इसको रिवाइज करना चाहूँगा ताकि आप अच्छे से इसको समझ पाएँ। Photosynthesis जो होता है, इसको हम मेजरली दो स्टेप्स में इसको डिवाइड करते हैं। फर्स्ट स्टेप होता है लाइट रिएक्शन या फर्स्ट फेज लाइट रिएक्शन, जो कि लाइट पर डिपेंड होती है, और इसमें इसका मेन जो ऑब्जेक्ट होता है एसिमिलेटरी पावर बनाना, जिसके हम जिसके अंदर हमने क्या देखा था कि इसमें ऑक्सीजन जो है वो रिलीज हो रहा है, साथ में एटीपी बन रहा है और रिड्यूस कोएंजाइम भी बन रहा है। तो मेन एसिमिलेटरी पावर जो बन रही है उनका यूज होगा डार्क रिएक्शन में। अब ये जो डार्क रिएक्शन है इसके बारे में अब अच्छे से समझते हैं। डार्क रिएक्शन जो होता है ये लाइट पर डिपेंड नहीं होता है। दूसरा पॉइंट, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड का फिक्सेशन होता है। कहाँ पर होगा डार्क रिएक्शन, कहाँ पर होगा अगर आपसे पूछा जाए एमसीक्यूज में, तो डार्क रिएक्शन जो होता है ये क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमा वाले भाग में होता है। जबकि लाइट रिएक्शन कहाँ पर होता है, लाइट रिएक्शन ग्रेनम में होता है, या फिर आप कहें थैलिकोइड की जो मेम्ब्रेन होती है उसमें होता है। ठीक है, उसके बाद एक और पॉइंट आपको नोट डाउन करना है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है इसका रिडक्शन होता है इसमें, और रिड्यूस होकर के ये बनाता है ग्लूकोज या कार्बोहाइड्रेट्स। इसे हम Calvin Cycle के नाम से भी जानते हैं। Calvin Cycle के नाम से इसलिए जानते हैं क्योंकि जो साइंटिस्ट हैं जिनका नाम मेलविन कैल्विन है, उन्होंने 1950 में इसको डिस्कवर किया था, इसलिए इसे हम Calvin Cycle के नाम से भी जानते हैं। हालांकि इस डिस्कवरी में और भी कई सारे साइंटिस्ट थे जो कि इन्वॉल्व थे और इनके साथ ही उन्होंने भी काम किया था, लेकिन इसलिए इस पर काफ़ी कंट्रोवर्सी भी रही थी, लेकिन आपको उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। आपको ध्यान रखना है Calvin Cycle इसलिए कहा जाता है क्योंकि Calvin Cycle, केल्विन जो साइंटिस्ट है उन्होंने इसको डिस्कवर किया। उसके बाद इसे हम पीसीआर भी बोलते हैं, फोटोसिंथेटिक कार्बन रिडक्शन। एक पीसीआर बायोटेक्नोलॉजी में भी है, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, वो हम बायोटेक्नोलॉजी के अंदर डिस्कस करेंगे। फिलहाल यहाँ पर Photosynthesis कार्बन रिडक्शन है इसका मतलब। और इन्होंने जो डिस्कवरी की वो क्लोरेला एल्गी आपने नाम सुना होगा, उसमें जो है इन्होंने रेडियो एक्टिव आइसोटॉप्स कार्बन 14 का यूज़ करके उसको डिस्कवर किया था। और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्स करने की ज़रूरत क्यों है, आखिर इसको क्यों रिड्यूस कर रहे हैं हम? क्योंकि दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है ये ये एनर्जी पूर कंपाउंड होता है, यानी इसमें एनर्जी जो है बहुत ही कम होती है, बहुत ही लेस एनर्जी होती है। और अगर हमें इसे एनर्जी रिच बनाना है, यानी ज़्यादा एनर्जेटिक बनाना है, तो हमें इसे कार्बोहाइड्रेट्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा, हमें इसे रिड्यूस करना पड़ेगा। तो कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल्स को आप ध्यान से देखें तो उसमें कार्बन होता है और ऑक्सीजन होता है। और जैसे ही आप इसका रिडक्शन करोगे, यानी एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, जैसे ही आप इसमें हाइड्रोजन को ऐड कर दोगे तो सी एच ओ, और याद कीजिए ये जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं इसमें सी एच ओ मेजर जो मेन मेन जो उसमें एटम्स होते हैं जैसे कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, ये तो जनरली उसमें प्रेजेंट रहते ही हैं। तो सिंपली इसका रिडक्शन होते ही वो जो है ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है या, या फिर किसी मोनोसैकेराइड्स में कन्वर्ट हो जाता है, और फिर प्लांट अपने अकॉर्डिंग उसको सुक्रोज में चेंज कर देंगे, जैसे आपने पढ़-, पढ़ा होगा कि फ्रूट्स के अंदर सुक्रोज होता है, यानी कि वो वो जो मॉलिक्यूल्स हैं उनको ऐड करके डाइसैकेराइड्स में चेंज कर देंगे। तो ये सारा काम अपना प्लांट्स का होता है, ठीक है। मेन Photosynthesis के अंदर मोनोसैकेराइड्स बन जाएगा। उसके बाद अगर आप देखें डार्क रिएक्शन के अंदर मेन, मेन जो इसका ऑब्जेक्ट है उसमें क्या होता है, इसमें ग्लूकोज में कन्वर्जन करना है। तो ग्लूकोज का जो एक मॉलिक्यूल बनाने में हमें क्या-क्या ज़रूरत होगी इस चीज़ का भी हमें पत-, नोट डाउन कर लेना चाहिए। तो पहला पॉइंट है 6 कार्बन डाइऑक्साइड, हमें कार्बन डाइऑक्साइड के 6 मॉलिक्यूल्स चाहिए, साथ में 18 एटीपी चाहिए, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट के एट, मतलब कि 18 एटीपी के मॉलिक्यूल्स भी चाहिए, और साथ में 12 N D P H H plus के भी हमें मॉलिक्यूल्स चाहिए, ये रिड्यूस कोएंजाइम। तो इस तरह से हमें अगर ये हमारे पास प्रोडक्ट अवेलेबल होगा तब हम ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल बनाएंगे, ठीक है। तो नोट डाउन कीजिए, यहाँ से थोड़ा थ्योरेटिकल भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। Dark reaction is called carbon fixing reaction, it is a light independent process, क्योंकि ये लाइट पर डिपेंड नहीं करता है, in which sugar molecule are formed from the carbon dioxide. Carbon dioxide से शुगर मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन होता है एंड वाटर मॉलिक्यूल, साथ में वाटर मॉलिक्यूल भी, ठीक है, carbon dioxide plus water molecule. The dark reaction occur in the stroma of chloroplast. Dark reaction कहां पर होता है? क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमा वाले भाग में, जो कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। Where they utilize the product of light reaction. Light reaction के द्वारा जो प्रोडक्ट बना, जैसे एसिमिलेटरी पावर जो बना, वो यूज होगा डार्क रिएक्शन में। Plants capture the C O two from the atmosphere. दोस्तों ये जो पौधे होते हैं, आपने देखा होगा लीफ जो होता है, लीफ की जो सरफेस है, मैं वीडियो में भी ऑलरेडी बता ही चुका हूँ और दिखा ही चुका हूँ डायग्राम। लीफ के सरफेस पर काफ़ी सारे स्टोमेटा होते हैं, छोटे-छोटे पोर्स होते हैं, वहीं से कार्बन डाइऑक्साइड उसमें एंटर करेगा, फिर वो मेसोफिल सेल्स में या सेल्स के अंदर एंटर करेगा। सेल्स के अंदर क्लोरोप्लास्ट होंगे, क्लोरोप्लास्ट के अंदर जब ये कार्बन डाइऑक्साइड एंटर करेगा तो वो स्ट्रोमा वाले भाग में जाएगा, तो स्ट्रोमा वाले भाग में ही कार्बन डाइऑक्साइड का फिक्सेशन होता है। In the Calvin cycle, the ATP NADPH H plus formed during the light reaction. Light reaction के दौरान जो, जो एटीपी और NADPH assimilatory power जो बनता है, convert 6 molecule of carbon dioxide, carbon dioxide के 6 मॉलिक्यूल्स को वो शुगर के एक मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट कर देता है। एग्जाम्पल ग्लूकोज, वो हम देखने वाले हैं जस्ट अभी। अभी हम देखेंगे डार्क रिएक्शन को कितने स्टेप्स में डिवाइड किया जाता है और इसकी साइकिल क्या है, क्योंकि Calvin Cycle बोल रहे हैं तो इसका मतलब इसमें ज़रूर कोई ना कोई साइकिल बन रही होगी। अभी आप इसको फटाफट नोट कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स डिस्कस करते हैं Calvin Cycle के बारे में। इसे हम C3 cycle के नाम से भी जानते हैं, PCR photosynthetic carbon reduction cycle के नाम से भी जानते हैं। इसको डिस्कवर किया था मेलविन केल्विन ने, जिसके लिए उन्हें 1961 में नोबेल प्राइज से अवार्ड किया गया था। So guys, it is a basic mechanism by which carbon dioxide is fix. Carbon dioxide जो होता है वो रिड्यूस हो जाता है, फिक्स हो जाता है in the form of carbohydrates, correct. तो Calvin Cycle बहुत इजी है, लेकिन फिर भी स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं। तो उस कंफ्यूजन से बचने के लिए आपको बेसिकली Calvin Cycle में करना क्या चाहिए, आपको ध्यान रखना होगा जब जो भी आप सबस्ट्रेट ले रहे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप ये सबस्ट्रेट ले रहे हैं तो आपको ये ध्यान रखना होगा कि इसके कितने मॉलिक्यूल्स आप ले रहे हैं और कितने कार्बन का ये कंपाउंड है।
उसके बाद जो रिजल्टेंट कंपाउंड है उसमें कितने मॉलिक्यूल्स हैं, उसके कितने मॉलिक्यूल्स बने और वो कितने कार्बन वाला कंपाउंड है। अगर आपने इन चीज़ों पर फोकस किया, डेफिनेटली आप C3 cycle को बहुत अच्छे से याद कर लोगे, इस वीडियो को देखते देखते याद कर लोगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, Calvin Cycle के 4 स्टेप्स हैं। 4 स्टेप्स में Calvin Cycle कंप्लीट होती है। फर्स्ट स्टेप है कार्बोक्सिलेशन फेज, इसमें जो है कार्बोक्सिलेशन होता है। सेकेंड स्टेप है रिडक्टिव फेज, थर्ड स्टेप है ग्लाइकोलिटिक रिवर्सल प्रोसेस और फोर्थ स्टेप है रीजनरेशन फेज। तो इन चारों स्टेप्स को आपको अच्छे से समझना है। सबसे पहले डिस्कस करते हैं फर्स्ट फेज के बारे में। तो फर्स्ट स्टेप में क्या होता है? फर्स्ट स्टेप में कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो लीफ के अंदर स्टोमेटा के द्वारा एंटर करता है। ठीक है, ध्यान से सुनिए, कार्बन डाइऑक्साइड इन्वायरमेंट से हम जो छोड़ रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड, जितने भी जीव हैं कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ रहे हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड लीफ के अंदर स्टोमेटा के द्वारा एंटर करता है। फिर वो मेसोफिल सेल से होते हुए क्लोरोप्लास्ट के अंदर एंटर करेगा और क्लोरोप्लास्ट के अंदर भी कहां पर, स्ट्रोमा वाले पार्ट में। अब यहाँ पर हमने कार्बन डाइऑक्साइड के 6 मॉलिक्यूल्स ले लिए हैं जो कि एंटर कर चुके हैं स्ट्रोमा वाले पार्ट में। अब आपका क्वेश्चन होगा, सर आपने 6 मॉलिक्यूल्स क्यों लिए? आप यहाँ पर एक मॉलिक्यूल्स भी ले सकते थे, 10 मॉलिक्यूल भी ले सकते थे, या फिर बुक्स में भी कई बार आपने देखा होगा 6 मॉलिक्यूल्स ही लिया जाता है। क्योंकि दोस्तों हमें ये दिखाना है कि इसमें ग्लूकोज कैसे बनता है। अगर एक कार्बन डाइऑक्साइड का मॉलिक्यूल जो होता है वो आपको इस ये समझ लीजिए कि 6 मॉलिक्यूल्स ही आपको छ-, एक, एक मॉलिक्यूल बनाएंगे कार्बोहाइड्रेट्स के, आई मीन ग्लूकोज के। क्योंकि ग्लूकोज का अगर आप फॉर्मूला ध्यान से देखें तो वो है सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, तो इसका मतलब कार्बन की 6 संख्या है। तो इसलिए अगर आप कार्बन डाइऑक्साइड के 6 मॉलिक्यूल्स लेंगे तब जाकर ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल बनेगा। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर 6 मॉलिक्यूल्स लिए। अगर आप 3 लोगे तो हाफ ग्लूकोज बनेगा, अगर आप एक लोगे तो वन बाई सिक्स कर दीजिए। मतलब एक तरीके से कि अब इसी तरह के आपको 6 साइकिल रन करनी होगी तब जाकर ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल बनेगा। अगर आप यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड का एक मॉलिक्यूल लेंगे तो ऐसी ऐसी 6 साइकिल आपको चलानी पड़ेगी एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल बनाने के लिए। इसलिए मैंने डायरेक्ट यहाँ पर 6 कार्बन के कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल लिए। तो I hope आपका ये डाउट क्लियर हुआ होगा। अब देखिए, पहला सबस्ट्रेट है कार्बन डाइऑक्साइड। अब ये बाइंड करेगा, ये रिएक्ट करेगा राइबुलोज वन फाइव बिस फॉस्फेट के साथ। और ये जो कार्बन, ये जो कंपाउंड हमारे सामने दिखाई दे रहा है, ये है 5 कार्बन कंपाउंड, यानी इसमें 5 कार्बन है, 5 कार्बन कंपाउंड है। और इसके कितने मॉलिक्यूल लिए हैं हमने? 6 मॉलिक्यूल। क्यों लिए हैं? क्योंकि हमें ग्लूकोज के 6 मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल हमें ग्लूकोज का बनाना होगा, तब हमें ये जो है छः का, छः कार्बन डाइऑक्साइड के हमें मॉलिक्यूल चाहिए और 6 मॉलिक्यूल चाहिए आर यू बी पी के। ठीक है, इसको हम शॉर्ट में आर यू बी पी बोलते हैं, राइबुलोज वन फाइव बिस फॉस्फेट। नाम को जरा ध्यान से देखिए, क्योंकि I think आपने international union of pure and applied chemistry I U P S C पढ़ा होगा, उसके नेमिंग के अकॉर्डिंग यहाँ पर आप पढ़िए राइबुलोज वन फाइव बिस फॉस्फेट। इसका मतलब क्या है? यानी इसमें 2 फॉस्फेट हैं, एक फर्स्ट का, एक फर्स्ट पोजीशन पर जुड़ा हुआ है, एक फर्स्ट कार्बन पर और एक फिफ्थ कार्बन पर 2 फॉस्फेट ग्रुप जुड़े, जुड़े हुए हैं। इतनी बात क्लियर हुई।
अब ये जब आपस में रिएक्ट करेंगे, आपस में कंबाइन होंगे, तो इसकी प्रेजेंटेशन में, किसकी प्रेजेंटेशन में, रूबिस्को एंजाइम की प्रेजेंटेशन में। और भी इसमें साथ में क्या-क्या यूज होता है, छः कार्बन, छः हमें वाटर के मॉलिक्यूल्स लेने होंगे और मैग्नीशियम आयन लेना होगा, तब जाकर ये कार्बोक्सिलेशन का प्रोसेस चलता है। तो फर्स्ट स्टेप है कार्बोक्सिलेशन, जिसमें छः मॉलिक्यूल कार्बन डाइऑक्साइड के, छः मॉलिक्यूल आरयूबीपी के, ये दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे और जो रिजल्टेंट कंपाउंड बनेगा उसका नाम है three phosphoglyceric acid. Three phosphoglyceric acid, इसे हम शॉर्ट में पीजीए भी बोलते हैं, थ्री पीजीए भी इसको बोल देते हैं। तो ये जो थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड बना, ये तीन कार्बन वाला कंपाउंड है। कितने कार्बन वाला कंपाउंड है? तीन कार्बन वाला। तो और ये एक फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड होता है C3 cycle का, इसीलिए हम इसे C3 cycle बोलते हैं। Calvin Cycle का फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड जो होता है वो तीन कार्बन वाला होता है, इसलिए उसे हम C3 cycle के नाम से जानते हैं। अब यहां पर आप ध्यान से देखिए, आपने कितने मॉलिक्यूल्स लिए थे आरयूबीपी के? छह। कार्बन डाइऑक्साइड के कितने लिए थे? छह। तो रिजल्टेंट जो कंपाउंड बना उसमें कितने मॉलिक्यूल हैं? बारह। तो यहां पर छह छह मॉलिक्यूल आपस में जुड़ करके बारह मॉलिक्यूल बन गए हैं थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड के। अब देखिए ध्यान से, थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड के बारह मॉलिक्यूल बने। और एक चीज आप और नोट डाउन करें, इसमें जो फॉस्फेट ग्रुप है वो कौन से पोजीशन पर जुड़ा हुआ है? थर्ड कार्बन पर। थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड मतलब ग्लिसरिक, ग्लिसरिक एसिड के थर्ड पोजीशन पर या थर्ड कार्बन पर फॉस्फेट ग्रुप जुड़ा हुआ है। अब आगे बढ़ते हैं, हमारा ये फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हुआ। सेकेंड स्टेप है रिडक्टिव फेज। रिडक्टिव फेज में क्या होता है दोस्तों, सबसे पहले फॉस्फोराइलेशन होता है, यानी फॉस्फेट ग्रुप का एडिशन होता है, फिर उसके बाद रिडक्शन होता है। ठीक है, तो देखिए, देखते हैं सबसे पहले रिडक्टिव फेज में क्या होता है। ध्यान से देखिए, ये जो हमारा रिजल्टेंट फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड बना, अब इसका होगा फॉस्फोराइलेशन यानी फॉस्फेट ग्रुप का एडिशन। अब वो कैसे होगा, यहाँ पर हम यूज करेंगे एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, क्योंकि एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट इसको फॉस्फेट ग्रुप देगा। और यहाँ पर हमें कितने मॉलिक्यूल लेने पड़ेंगे एटीपी के, आप जरा खुद सोचकर बताइए, क्योंकि बारह मॉलिक्यूल हैं तो हमें बारह एटीपी लेने, ले, लेने पड़ेंगे। क्यों लेने पड़ेंगे बारह एटीपी? क्योंकि बारह मॉलिक्यूल पर हमें बारह फॉस्फेट ग्रुप जोड़ने हैं और एक एटीपी हमें एक फॉस्फेट ग्रुप देगा, तो बारह एटीपी हमें बारह फॉस्फेट ग्रुप देंगे। ठीक है, जितने स्टूडेंट अच्छी तरह से समझ चुके हैं इसको वो थोड़ा थोड़ा बोरिंग फील कर रहे होंगे, लेकिन जितने स्टूडेंट पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं वो उसको बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे और पूरा फोकस होकर समझोगे तो एक ही बारी में रिएक्शन आपको समझ में आ जाएंगी, बार बार आपको वीडियो को बैक नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, अब देखिए बारह एटीपी आपने लिए जो कि कन्वर्ट हो गए बारह एडीपी में, यानी एडिनोसिन डाइफॉस्फेट में, यानी ट्राइफॉस्फेट था, एक फॉस्फेट चला गया इसका, तो अब ये डाइफॉस्फेट में कन्वर्ट हो गया। अब आगे बढ़िए, अब फॉस्फोराइलेशन करने के बाद अब हमें करना है इसका रिडक्शन। रिडक्शन का मतलब क्या होता है? हाइड्रोजन ग्रुप का एडिशन। तो हाइड्रोजन ग्रुप कहां से मिलेगा इसको? हाइड्रोजन ग्रुप मिलेगा हमें एसिमिलेटरी पावर NADPH H plus से। ये जो रिड्यूस कोएंजाइम होता है यही तो इसका रिडक्शन करेगा।
तो लाइट रिएक्शन में जो एसिमिलेटरी पावर बने थे ATP and NADPH plus, ये जो है यहाँ पर यूज होते हैं डार्क रिएक्शन में, ठीक है। तो ये जो आपने देखा 12 मॉलिक्यूल हमें लेने पड़ेंगे NADPH H plus के, ताकि हम इसको रिड्यूस कर सकें। और ये देखिए रिड्यूस हो जाएगा, यानी कि ये जो अपना हाइड्रोजन है वो इसको दे देगा, इस कंपाउंड को अपना हाइड्रोजन दे देगा और ये कन्वर्ट, ये अनलोड हो जाएगा, ठीक है। अब ये दोबारा से चला जाएगा लाइट रिएक्शन में, दोबारा से लोड होने के लिए, यानी हाइड्रोजन को लेने के लिए। तो दोस्तों अब जो कंपाउंड बना उसका नाम है थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड, ठीक है। अब ये जो थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड है इसके 12 मॉलिक्यूल्स बनते हैं और ये भी जो है थ्री कार्बन कंपाउंड है, ठीक। तो यहां से लेके यहां तक के सभी के सभी थ्री कार्बन कंपाउंड है, लेकिन ये था पांच कार्बन कंपाउंड। अब जरा ध्यान से देखिए, हमारा काम क्या था? हमारा काम था ग्लूकोज को बनाना और साथ में हमें आरयूबीपी को रीजनरेट करना है, क्योंकि हम आरयूबीपी की बहुत ज़्यादा अमाउंट हमारे पास नहीं है, हमें आरयूबीपी दोबारा से रीजनरेट करना पड़ेगा। तो आरयूबीपी भी जनरेट होगा और साथ में ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल भी बनेगा। अब देखिए यहाँ पर पूरा फोकस होकर देखना है, क्योंकि यहीं पर स्टूडेंट को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है इसी स्टेप में आकर के। यहीं पर जो मॉलिक्यूल्स हैं उनकी काउंट करने में दिक्कत होती है, तो यहीं पर मैं आपको बता देता हूँ। देखिए एक तरफ हमें जो थर्ड स्टेप होता है उसका नाम क्या है? उसका नाम है ग्लाइकोलाइटिक रिवर्सल। क्यों बोल रहे हैं हम इसको ग्लाइकोलाइटिक रिवर्सल? इस क्योंकि दोस्तों ग्लाइकोलाइटिक रिवर्सल का मतलब ये होता है, जब आपने Glycolysis का टॉपिक आपने पढ़ा होगा, क्योंकि मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं ग्लाइकोलाइटिक में, तो आपको याद हो कि जो Glycolysis में जो बीच वाला जो कंपाउंड था, बीच में जो कंपाउंड बना था उसका नाम था थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड। उसको आपको रिवर्स करना है। आप Glycolysis में क्या करते हो? Glycolysis में ग्लूकोज का फर्स्ट मॉलिक्यूल लेकर चलते हो और फिर धीरे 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 बीच में जो कंपाउंड बनता है उसका नाम होता है थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड। अब आपको वापस से उसको रिवर्स करोगे तो वो ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाएगा। तो वही चीज यहां पर होती है, इसीलिए इसको हम बोलते हैं ग्लाइकोलाइटिक रिवर्स फेज, ताकि हमें दोबारा से ग्लूकोज मिल जाए, ठीक है। तो I think आपको Krebs cycle का, Photosynthesis का पूरा कनेक्शन अच्छे से समझ में आ रहा होगा, सब कुछ समराइज कर रहे होंगे आप, क्योंकि ये जो थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड है, जब यहाँ पर रिवर्स होगा, ये रिवर्स होगा तो क्या होगा? रिवर्स होगा तो ये फ्रक्टोज वन सिक्स बाईफॉस्फेट में कन्वर्ट होगा, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट होगा, फिर ये ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट होगा, फिर ये ग्लूकोज में कन्वर्ट होगा। तो इस तरह से रिवर्स होकर ये ग्लूकोज में बना लेगा। अब ध्यान से देखना है, देखिए हमारे पास 12 मॉलिक्यूल हैं फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड के और ये थ्री कार्बन कंपाउंड है। अब ये जो थ्री कार्बन कंपाउंड है इस और 12 मॉलिक्यूल हैं, तो टोटल कितने कार्बन हो गए? टोटल काउंट करो तो मैं कहूंगा बारह तिया छत्तीस, बारह को गुना कर दो तीन, तीन से, बारह को ट्वेल्व को मल्टीप्लाई कर दो थ्री से, तो टोटल कितने आ जाएंगे? थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स कार्बन में से सिक्स कार्बन तो हमने ग्लूकोज में इन्वेस्ट कर दिया, हमें ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल चाहिए था जो कि हमने सिक्स कार्बन यहां पर इन्वेस्ट कर दिया। अब जो पांच कार्बन है बचे हुए जो थर्टी कार्बन है, सॉरी थर्टी कार्बन, उन थर्टी कार्बन को हमें यहाँ पर यूज़ करना है वन, वन राइबुलोस आर यू बी पी बनाने में, क्योंकि आर यू बी पी दोस्तों जो होता है इसके हमें छः मॉलिक्यूल बनाने हैं, तो पाँच छः तीस, तीस कार्बन हमें चाहिए होंगे जो कि यहाँ से वेस्ट हो जाते हैं। तो I think आपको काउंटेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन एक बार फिर से मैं इसको दोबारा से रिपीट कर देता हूँ। देखिए हिंदी में रिपीट, रिपीट कर देता हूँ फटाफट। तीन फॉस्फो, थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड के जो बारह मॉलिक्यूल्स थे, बारह, बारह तिया छत्तीस, टोटल कितने कार्बन हो जाएंगे दोस्तों? टोटल हो जाएंगे छत्तीस कार्बन। छत्तीस में से छः कार्बन हमने ग्लूकोज को दे दिए, बाकी हमारे पास बचे कितने? तीस कार्बन। अब हमें यहाँ पर पाँच छः मॉलिक्यूल वापस से आर यू बी पी के बनाने हैं, ठीक है। तो कैसे बनाओगे, हमें कितनी, कितने कार्बन की ज़रूरत पड़ेगी? तो पाँच छः तीस, तीस कार्बन की जरूरत पड़ेगी, तो ये तीस कार्बन यहाँ पर यूज़ हो जाते हैं दोबारा से आर यू बी पी को बनाने में। लेकिन एक पॉइंट और नोट डाउन कीजिए, एक पॉइंट, पॉइंट ये आ रहा है थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड, यानी फॉस्फो, ये जो ग्लिसरल्डिहाइड के थर्ड कार्बन पर सिर्फ एक फॉस्फेट ग्रुप है, लेकिन अगर आप देखें आर यू बी पी को तो इसमें वन फाइव बाई फॉस्फेट है, यानी दो फॉस्फेट ग्रुप हैं, एक फर्स्ट कार्बन पर एक पांचवें कार्बन पर। तो दिक्कत यह है कि हमें एक फॉस्फेट ग्रुप और भी चाहिए, तो वो कहां से मिलेगा? हमें अगर छः मॉलिक्यूल है तो कम से कम छः फॉस्फेट ग्रुप चाहिए, क्योंकि वापस हमें यहाँ पर जोड़ना है फॉस्फेट ग्रुप को, तो वो कैसे जुड़ेगा? वो मिलेगा हमें दोबारा से हमें एटीपी लेना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर छः एटीपी के मॉलिक्यूल लेंगे, जो कि इसे छः फॉस्फेट ग्रुप इसको डोनेट करेंगे। अब जिस, क्योंकि छः मॉलिक्यूल हैं तो छः एटीपी की जरूरत पड़ेगी, तो इस तरीके से छः एटीपी जो होते हैं वो छः एटीपी में यहाँ पर कन्वर्ट हो जाएंगे और फॉस्फेट ग्रुप डोनेट कर देंगे इसको। तो अगर आप देखें इस साइकिल में कितने एटीपी आपने इन्वेस्ट किए, तो टोटल आप देखेंगे तो बारह एटीपी वहां पर आपने इन्वेस्ट किया, बारह छः एटीपी यहाँ पर इन्वेस्ट किया, तो टोटल अट्ठारह एटीपी, एटी, एटीन एटीपी आपने यूज़ कर लिए हैं टोटल। तो 18 एटीपी जो आपने यूज़ किया वो, वो मैं ऑलरेडी बता ही चुका था कि Calvin Cycle के लिए 18 एटीपी की ज़रूरत पड़ेगी। 6 आप कार्बन डाइऑक्साइड के जो मॉलिक्यूल्स लेंगे और साथ में एन ए डी एच के, N A D P H, H plus के कितने मॉलिक्यूल, रिड्यूस कोएंजाइम के 12 मॉलिक्यूल इन्वेस्ट किया, तब जाकर हमारे पास ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल बना। ठीक है, मेन चीज बात किस पर आ रही है, क्योंकि आर यू बी पी तो ऑलरेडी प्रेजेंट है, कार्बन डाइऑक्साइड से हमें ग्लूकोज ही तो बनाना था, तो मेन चीज हम ग्लूकोज के रेस्पेक्ट में सारी बातें बोलेंगे। ठीक है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। तो गाइज I think आपको पूरी साइकिल समझ में आ गई होगी, रीजनरेशन हो गया है। तो एक बार फिर से यहाँ पर थ्योरेटिकल को भी थोड़ा सा रिवाइज कर देते हैं। I think cycle तो आपको समझ में आ गया होगा, लेकिन फिर भी अगर कोई सा भी डाउट हो, छोटा मोटा भी डाउट हो, तो प्लीज़ कमेंट करके बता सकते हैं, या फिर आपको और भी सोशल मीडिया के अकाउंट्स आपके ऑल पास ऑलरेडी हैं। देखिए कार्बोक्सिलेशन फेज में क्या होता है, carbon dioxide enter in the leaf through stomata in mesophyll cells, carbon dioxide combine with ribo, combine with RuBP, In presence of enzyme rubisco, rubisco enzyme की प्रेजेंटेशन में, एंड जो रिजल्टेंट कंपाउंड बनता है उसका नाम है थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड पीजीए, जो कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। उसके बाद सेकंड फेज आता है रिडक्टिव फेज। ये दोनों के दोनों स्टेप्स जो है रिडक्टिव फेज के अंदर कवर हो जाते हैं। The PGA molecule are new are now phosphorylated, ATP के द्वारा इसको फॉस्फोराइलेटेड कर दिया जाता है by ATP molecule and and reduce by NADPH, मतलब ये जो हमारे पास एसिमिलेटरी पावर है इसके द्वारा रिड्यूस कर दिया जाता है, ये रिड्यूस कोएंजाइम के द्वारा। और फिर जो हमारे पास कंपाउंड बनता है थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड, ये हमारे पास कंपाउंड बनता है थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड, इसको शॉर्ट में बोलते हैं P G A L, P G A L, correct. उसके बाद number third glycolytic reversal, third step है ग्लाइकोलाइटिक रिवर्सल। हालांकि इसको कई बुक्स में Calvin Cycle को अंदर नहीं माना गया है, मतलब मतलब ये माना गया है कि Calvin Cycle का स्टेप ये नहीं है, लेकिन फिर भी कई बुक्स में लिखा हुआ है तो उसको हम नोट डाउन किया है क्योंकि आप हायर क्लास में हैं इसलिए बता रहा हूँ मैं आपको। सो ग्लाइकोलाइटिक रिवर्सल में क्या होता है, शुगर का फॉर्मेशन, जो कि हमारा मेन ऑब्जेक्ट था। डार्क रिएक्शन का मेन ऑब्जेक्ट क्या है, कार्बन, शुगर का फॉर्मेशन करना, ग्लूकोज को बनाना। अब आप सोच रहे होंगे सर हम जो फ्रूट्स खाते हैं उसमें तो सुक्रोज होता है, तो ये जो क्या करेंगे, ये जो है इसी तरह से ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स को इकट्ठा करते रहेंगे, इसी तरह से Calvin Cycle रन करती रहती है। तो इससे क्या होगा, एक मॉलिक्यूल से मोनोसेकेराइड से डाइसेकेराइड, डाइसेकेराइड से ट्राइसेकेराइड, तो इस तरह से सुक्रोज से सुक्रोज से सेलुलोज बन जाता है, फ्रक्टोज बन जाता है, सब कुछ धीरे धीरे से बनता है, बन जाता है, ठीक है। मतलब हमें क्या करना है, एक मॉलिक्यूल हमें प्राप्त हो गया, फिर दो मॉलिक्यूल को जोड़ करके हम डाइसेकेराइड्स भी बना सकते हैं। तो रिडक्टिव फेज में हमने देखा फॉस्फोराइलेशन होता है और रिडक्शन होता है। उसके बाद number third step glycolytic reversal, जिसमें हमने देखा कि ग्लूकोज का फॉर्मेशन होता है। लास्ट स्टेप है रीजनरेशन ऑफ रीजनरेटिव फेज, तो इसमें आरयूबीपी दोबारा से रीजनरेट हो जाता है, इसके सभी के सभी मॉलिक्यूल दोबारा से रीजनरेट हो जाते हैं जितने हमने यूज़ किए थे। तो इस तरह से आरयूबीपी रीजनरेशन, इसको हम बोलते हैं reductive pentose phosphate pathway, reductive pentose phosphate pathway. Notes वगैरह मैं ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुका हूँ Bio Book Tag एप्लीकेशन पर, एक बार फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, वहाँ से आप जाकर ले सकते हैं। I think आपको एक साइकिल समझ में आ गई होगी। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे सी फोर साइकिल के बारे में, ठीक है। अभी यहाँ पर मैंने ये तो आपको बता दिया कि हम कार्बन डाइऑक्साइड के छः मॉलिक्यूल ले रहे हैं, लेकिन भाई साहब ज़रा एक, एक बात और भी पूछनी है आपसे कि ये जो कार्बन डाइऑक्साइड अगर कमी हो गई प्लांट में तो क्या होगा? फिलहाल सपोज कार्बन डाइऑक्साइड की जो कंसंट्रेशन है वो लीफ के अंदर बहुत ज़्यादा है, इसलिए साइकिल रन कर रही है। लेकिन अगर कार्बन डाइऑक्साइड की जगह ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन ज़्यादा हो गई तब आप क्या करेंगे, तब कौन सी साइकिल रन करेगी? तो उसके लिए एक नया फैक्ट, एक नया, एक नई साइकिल हम डिस्कस करेंगे, सी फोर साइकिल, ठीक है। तो अभी आप इसको फटाफट नोट कीजिए दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।